गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम हिंदी पाठ्य पुस्तक वसंत भाग तीन का पाठ चार दीवानों की हस्ती पढ़ेंगे और समझेंगे। बच्चों, दीवानों की हस्ती पाठ के रचयिता हैं भगवती चरण वर्मा। इस कविता में दीवानों की मन स्थिति का कवि ने बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। जो लोग दीवाने होते हैं, वे कभी भी किसी का बंधन स्वीकार नहीं करते। ये अपने हाल पर ही मस्त रहते हैं। वे जहाँ रहते हैं, मस्ती का आलम साथ लेकर चलते हैं। मस्त और खुश मिजाज रहते हैं। उनके जीवन में मस्ती ही मस्ती होती है। दीवाने अपने दुखों और परेशानियों को धूल की तरह उड़ाते चलते हैं। वे जहाँ भी जाते हैं, दूसरों में उल्लास का संचार कर देते हैं। पराए लोग भी उनसे उतना प्रेम करते हैं कि उनके प्रस्थान पर आँसू बहाने लगते हैं। दीवानों के लिए दुनिया में पराया कोई नहीं होता, वे प्रेम बांटते हैं, लोग उन्हें प्यार से रोककर साथ रखना चाहते हैं। दीवाने लोग दुनिया से जो लेते हैं, उसे लुटाना जानते हैं, वे रुकना नहीं जानते, कब और किस ओर जाएँगे, उनकी अपनी मर्ज़ी होती है। जीवन चलता ही रहता है, इसे जानकर वे बस चलते ही रहते हैं। दीवाने और मस्त लोग बोलना, सुनना, हंसना, रोना, सुख दुख आदि समान भाव से ग्रहण करते हैं। प्राय लोग दुनिया में लेना चाहते हैं, परंतु दीवाने तो दुनिया में स्वच्छंद प्यार लुटाया करते हैं। दुनिया के लोग केवल मांगना जानते हैं, इसीलिए कवि ने इसे भिखमंगों की दुनिया कहा है। चालाक, स्वार्थी और संकीर्ण लोगों की दृष्टि में वे असफल होते हैं, यह सत्य नहीं है। उनका जीवन सफल नहीं होता, परंतु यही तथाकथित असफलता का भार उनके हृदय को दुख पहुंचाता है। फिर भी उनके लिए अपने पराये का क्या भेद, वे दुनिया के लोगों के आबाद रहने की मंगल कामना करते हैं। दीवाने लोग हमें बताते हैं कि उनका कोई भी बंधन रोक नहीं सकता, क्योंकि वे अपनी इच्छा से ही किसी बंधन को स्वीकार या अस्वीकार करते हैं, वे पूर्णतः स्वतंत्र होते हैं। बच्चों, इस पाठ में भगवती चरण वर्मा जी ने दीवानों की मन स्थिति का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है।
हमने इस पाठ के सार को समझा। आइए अब हम जानते हैं इस पाठ के शब्दार्थ। दीवानों, मस्त, हस्ती, हैसियत, धूल, मिट्टी के कण, आलम, संसार, उल्लास, प्रसन्नता या खुशी को कहते हैं। बच्चों किसको कहते हैं? प्रसन्नता या खुशी को। आगे देखिए, आँसू। आँसू बच्चों जो हमारी आँखों से बहते हैं उन्हें कहा जाता है आँसू। बच्चों आप और का प्रयोग करते हैं। और जो है दो तरीके से प्रयोग में आता है। एक एक मात्रा वाला और जिसका अर्थ होता है की तरफ। एक आता है बच्चों दो मात्रा वाला और जिसका अर्थ होता है दूसरा। तो यहाँ पर एक मात्रा वाला और है, और का अर्थ है यहाँ पर की तरफ। आगे देखिए, जग। जग का अर्थ होता है बच्चों संसार या दुनिया। जग का क्या अर्थ होता है? ये पानी पीने वाले जग की बात नहीं कर रहे, ये किसकी बात कर रहे हैं? संसार या दुनिया की। आगे देखिए बच्चों, छक कर। छक्कर का अर्थ होता है तृप्त होकर, यानी कि जी भर कर। आगे देखिए, भिखमंगों। भिखमंगों का अर्थ होता है बच्चों भिखारियों। स्वच्छंद, स्वतंत्र। उर। उर का अर्थ होता है बच्चों हृदय। हमारा जो हृदय है उसको कहते हैं उर। आगे देखिए, निशानी। निशानी है ये, इसका मतलब होता है निशान। आगे देखेंगे हम, पराया। पराया बच्चों दूसरों का। आबाद। आबाद का मतलब होता है बच्चों खुशहाल, यानी जो हँसी खुशी जीवन बिताना जानता है। फिर है बच्चों बंधन, किसी चीज से बंधे रहना को क्या कहते हैं बच्चों? बंधन। बच्चों अब हम इस कविता का सरलार्थ समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, हम दीवानों की क्या हस्ती, हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। बच्चों, इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि हम दीवानों का कोई अस्तित्व नहीं है। आज हम यहाँ रहते हैं तो कल कहीं और यानी दूसरी तरफ चल देते हैं, अर्थात हमारा कोई ठिकाना नहीं है। हम जहाँ भी अपने पैरों से धूल उड़ाते चलते हैं वहाँ मतवालापन भी हमारे साथ चल पड़ता है। आगे देखिए बेटा, आए बनकर उल्लास अभी, आँसू बनकर बह चले अभी, सब कहते ही रह गए अरे तुम कैसे आए कहाँ चले। बच्चों, कवि कहते हैं इन पंक्तियों में कि हम कभी खुशी और उत्साह के रूप में चले आते हैं तो कभी दुख और आँसू के रूप में बह निकलते हैं। हमारे इस रूप को देखकर सभी कहते ही रह गए कि तुम किस प्रकार आए हो और यूँ किस प्रकार वापस चल पड़े। अर्थात खुशी और दुख के आने जाने से लोगों के मन में प्रश्न उठना स्वाभाविक है। बेटा आगे देखिए, और चले यह मत पूछो, चलना है बस इसलिए चले, जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले। बच्चों, इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि मुझसे यह मत पूछो कि वह किस दिशा में जा रहा है, मुझे तो केवल चलना है, इसलिए मैं आगे की ओर ही चल पड़ा हूँ। हम इस संसार से उसकी कुछ अच्छी यादें लेकर जा रहे हैं और इस संसार को अपने गुण देकर अपने रास्ते पर चल पड़े हैं। आगे देखिए बेटा, दो बात कही, दो बात सुनी, कुछ हंसे और फिर कुछ रोए। छक्कर सुख दुख के घूंटों को हम एक भाव से पिए चले। बच्चों, इन पंक्तियों में कवि कहना चाहते हैं कि हमने लोगों को अपनी कुछ बातें कही और लोगों की कुछ बातों को हमने सुना। हमारी बातों से कुछ लोग हंसे और कुछ रोने लगे, अर्थात हमारी बातों से कुछ लोगों को प्रसन्नता और कुछ लोगों को दुख का अनुभव हुआ। कवि कहते हैं कि हम सुख और दुख के घूंटों से तृप्त होकर अपने हृदय में एक समभाव लिए हुए आगे की ओर चल दिए हैं। आगे देखिए बेटा, हम भिखमंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले, हम एक निशानी सी उर पर ले असफलता का भार चले। बच्चों, इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि वह भिखमंगों की इस दुनिया में स्वतंत्र भाव से अपना प्यार लुटाकर चल पड़े हैं, अर्थात हम बिना किसी भेदभाव और स्वार्थ के अपने प्रेम को सभी में समान रूप से बांटते हुए चल पड़े हैं, लेकिन हमारे हृदय पर निराशा का भाव एवं निशानी है, अर्थात हम निराशा और हताशा के रूप में असफलता को बटोरे जा रहे हैं। आगे देखिए बेटा, अब अपना और पराया क्या, आबाद रहे रुकने वाले, हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले। बच्चों, इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि अब इस संसार में अपना और पराया क्या है, अर्थात अब तेरा मेरा वाली भावना पूरी तरह समाप्त हो चुकी है। कवि चाहते हैं कि अब संसार में रहने और रुकने वाले सभी लोग खुश रहें। हम स्वयं ही किसी बंधन में बंधे थे और खुद ही उन बंधनों को तोड़कर आगे की ओर चल पड़े हैं। बच्चों, इस पाठ में दीवानों के बारे में भगवती चरण वर्मा जी ने बहुत ही मार्मिक ढंग से इसकी प्रस्तुति की है। आप सभी ने इसको समझा और जाना। धन्यवाद।
दही जमा दूँ।